नमस्कार and welcome to Curiously Education. दोस्तों आज 12 अगस्त 2022 है, दिन है Friday and I am sure आप सबने रक्षाबंधन का त्योहार जो है वो बहुत ही अच्छी तरीके से मनाया होगा। I had a very very good day and I am sure आपका भी दिन बहुत ही अच्छा गया होगा। तो दोस्तों आज हमारे टेबल पर हैं सिक्स इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। इसमें नंबर वन एंड नंबर टू ये दो आर्टिकल्स जो हैं वो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। एक ही टॉपिक के दो आर्टिकल्स हमने लिए हैं। the Hindu newspaper के आर्टिकल में कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स थे, टाइम्स ऑफ इंडिया के आर्टिकल में कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स थे, तो इन दोनों को क्लब करके हम देखेंगे। Then we have Indian Express का एक आर्टिकल, ये कोविड को किम जोंग उन यानी कि नॉर्थ कोरिया ने कोविड को हरा दिया है, ये खबर आई है, तो इसके बारे में बात करने वाले हैं। Then we have very very interesting article हमारी इकोनॉमी पर टाइम्स ऑफ इंडिया में एक प्रोफेसर ने आर्टिकल लिखा है, स्टेट होल्ड्स बैक नेशन। बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट्स इस आर्टिकल में हमें पढ़ने को मिलते हैं। आने वाले 20-25 सालों के अंदर कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें भारत को करनी चाहिए जिसकी वजह से पर कैपिटा इनकम जो है हमारे देश की इंक्रीज हो जाए। एंड फिफ्थ आर्टिकल जो है ये एयरलाइन इंडस्ट्री के साथ जुड़ा हुआ है, ये पायोनियर का आर्टिकल है। और सिक्स्थ जो है ये काफ़ी इंफॉर्मेटिव है, इथेनॉल पुश ट्रिब्यून का ये आर्टिकल है। तो दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये जो तस्वीर है ये भीमा कोरेगांव जगह जो है तो वहाँ की तस्वीर है और 2018 में यहाँ पर एक इश्यू हो गया था। अब ये जो केस है यहाँ पर एक प्रकार के रायोट लाइक सिचुएशन हो गई थी। तो इस केस में एक वरावरा राव नाम के एक व्यक्ति हैं जिनकी एज है 82 ईयर ओल्ड और ये तेलुगु पोएट हैं और एक्टिविस्ट हैं। इनको बेल ग्रांट कर दी है सुप्रीम कोर्ट ने। देखिए बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी इनको बेल ग्रांट की थी, लेकिन कुछ कंडीशंस रखी थी, will talk about it. लेकिन फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने मेडिकल ग्राउंड्स पर 82 ईयर की इनकी एज है, बहुत सारे हेल्थ इश्यूज, ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली इनको बेल ग्रांट कर दी है। अब ये भीमा कोरेगांव वाला जो केस है ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल केस है और इसमें लोगों पर यूएपीए लगाया गया, unlawful activities prevention act. Now the thing is कि इसी केस में, यही जो केस है भीमा भीमा कोरेगांव वाला केस, तो इसमें एक व्यक्ति थे फादर स्टैन स्वामी। अब ये भी ऑक्टोजेनेरियन थे। ऑक्टोजेनेरियन का मतलब ये होता है कि एक ऐसा व्यक्ति जिसकी एज 80 प्लस है। तो फादर स्टैन स्वामी जो हैं ये ट्राइबल राइट्स एक्टिविस्ट थे और इनको भी अरेस्ट किया गया। इनकी हेल्थ भी काफ़ी ख़राब थी, लेकिन इनको बेल नहीं मिली और फिर इनकी मृत्यु हो गई। तो you can imagine कि अभी देखिए ट्रायल भी स्टार्ट नहीं हुआ है, राइट, अभी चार्जेस भी फ्रेम नहीं हुए हैं, तो bail is a very natural thing. Bail एक नॉर्मल चीज़ होनी चाहिए, जेल जो है वो एक्सेप्शन में देनी चाहिए। लेकिन यूएपीए जो है इसमें कुछ ऐसे स्ट्रिंजेंट रूल्स हैं जिसकी वजह से बेल मिलना जो है वो नियरली इम्पॉसिबल सा हो जाता है। अब मिस्टर राव का जो केस है तो उनको कस्टडी में अगस्त 2018 में लिया गया था और फरवरी 2021 में उनको इंटरिम बेल दी गई छः महीनों के लिए हेल्थ ग्राउंड्स पर। उसके बाद ये बॉम्बे हाई कोर्ट ने उनको बेल दी थी और बॉम्बे हाई कोर्ट ने फिर you know कहा था कि आपको छः महीने की बेल मिलेगी। फिर टाइम टू टाइम इसको एक्सटेंड भी किया गया बेस्ड ऑन हेल्थ ग्राउंड, लेकिन कुछ कंडीशंस भी रखी थी। लेकिन you know फिर फाइनली सुप्रीम कोर्ट के पास ये केस गया और सुप्रीम कोर्ट ने ये जो टाइम लिमिट है ये छः छः महीने के बाद जो एक्सटेंड होती रहती थी तो इस चीज़ को हटा दिया सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने कंडीशंस ये रखी है कि नंबर वन कि जो मिस्टर राव हैं ये मुंबई में ही रहेंगे और नंबर टू इज़ कि वो किसी भी विटनेस के टच में नहीं आएंगे, विटनेस को प्रभावित करने की कोशिश नहीं करेंगे। तो ये दो कंडीशंस रखी है, बाकी उनको एक बेल जो है, रेगुलर बेल जो है वो ग्रांट कर दी है। The court has also taken note of the fact that the charge sheet has been filed in the case, but the trial court is yet to frame charges. अभी चार्जेस जो हैं वो भी फ्रेम नहीं हुए हैं। तो अगर चार्ज भी फ्रेम नहीं हुए हैं तो फिर उस व्यक्ति को जेल के पीछे रखने का जो है वो कोई मतलब नहीं रहता है। फिर फाइनल जो केस में जो भी आएगा वो तो कोर्ट डिसाइड करेगी, लेकिन यहाँ पर हम फोकस कर रहे हैं बेल पर। और ये भी एक बात है कि ऐसा कोई भी क्लेम नहीं है कि जो राव हैं उन्होंने इंटरिम बेल का किसी भी प्रकार के किसी भी प्रकार से मिसयूज़ किया हो। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि यूएपीए जो है इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि चलो हेल्थ ग्राउंड्स पर तो आपको बेल जो है वो मिल जाएगी, लेकिन वो भी एक लंबे समय के बाद। लेकिन जो मेरिट्स पर बेल मिलती है ये मिलना नियरली इम्पॉसिबल है, क्योंकि इस लॉ के तहत ऐसा है कि अगर आप पर इल्ज़ाम है और आप पर अगर पुलिस ने यूएपीए लगाया है तो फिर ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपको ये प्रूव करना रहता है कि जो पुलिस ने, पुलिस का जो वर्जन है ये ट्रू नहीं है, ये सत्य, ये हकीकत नहीं है। तो ये प्रूव करना जो है ये काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है, that also in a short term period. इसमें एक लंबा वक्त लगेगा। तो उस लंबे वक्त के लिए अभी कहते हैं ना, हमने कई बार ये लाइन सुनी है कि जब तक प्रूव नहीं होता तब तक आप गिल्टी नहीं हैं, राइट। तो जब तक अगर आप गिल्टी प्रूव नहीं हुए हैं तो तब तक आपको जेल की सज़ा क्यों दी जाए? मीन्स तब तक आप जेल के पीछे रहे, that is not right as well. और ऐसा मैं नहीं कहता हूँ, ऐसा कोर्ट्स नहीं कहा है। टाइम्स ऑफ इंडिया का आर्टिकल जो है वो देख लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज़ क्लियर कर दी है कि यूएपीए में अगर भले ही इतने रिस्ट्रिक्शंस हों, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स जैसे कि सुप्रीम कोर्ट जो है ये लोगों के फंडामेंटल राइट्स को तो प्रोटेक्ट करेगी ही, भले ही यूएपीए में कितने भी स्ट्रिंजेंट रूल्स क्यों ना लिखे गए हों। और देखिए, again too many people who have not been proven guilty are in jail. बहुत सारे ऐसे अंडर ट्रायल्स हमने देखे हैं ना, हमने कई बार ये आंकड़ों को भी डिस्कस किया है ना, I am sure you know it, कि बहुत सारे ऐसे अंडर ट्रायल्स हैं जो जेल में है, अभी उनका गिल्ट जो है वो प्रूव नहीं हुआ है। और जैसे मैंने आपको बताया कि bail should be a norm, bail as norm and jail as exception is defeated by laws like UAPA. ये जो एक चीज़ जो नॉर्मल होनी चाहिए कि अगर आप पर कोई केस है तो आपको बेल जो है वो मिल जाए और जेल जो है वो बहुत ही एक्सेप्शनल मामलों में आपको मिले, भले ही फिर गिल्टी प्रूव हो जाए उसके बाद जो भी सज़ा दे तो दैट्स अ डिफरेंट थिंग, लेकिन जब तक वो फाइनल कंक्लूजन नहीं आता तब तक वो व्यक्ति जेल में रहे उसका कोई मतलब नहीं। लेकिन यूएपीए में जैसे मैंने आपको बताया कुछ इस प्रकार की इस प्रकार के सैंक्शंस हैं, इस प्रकार के सेक्शंस हैं, नॉट सैंक्शंस, सेक्शंस हैं, जिसकी वजह से बेल मिलना जो है वो नियरली इम्पॉसिबल सा हो जाता है। और लोअर कोर्ट्स जो हैं वो बहुत ही फिक्स में आ जाती है, क्योंकि उनको ये यूएपीए वाला जो है उसमें जो टर्म्स एंड कंडीशन दी गई है वो चीज़ों को फॉलो करना पड़ता है। बहुत सारे ऐसे एक्यूज्ड हैं 2018 से वो जेल में है और उनके ऊपर अभी देखिए ट्रायल भी स्टार्ट नहीं हुआ है और जैसे मैंने बताया चार्जेस जो हैं वो भी फ्रेम नहीं हुए हैं। Under trials as percentage of prison population have been steadily increasing and are 76% now, यानी कि हमारे देश में जितने भी लोग जेल में हैं तो 76% जितने जो हैं वो अंडर ट्रायल्स हैं। सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने अभी कुछ दिनों पहले ही एक कॉम्प्रिहेंसिव बेल लॉ के बारे में बताया कि जो कोर्ट्स हैं उनको दो हफ्तों के अंदर बेल एप्लीकेशन जो है उनको सॉर्ट आउट कर देना है और इन्वेस्टिगेटर्स जो हैं उनको ये जो अरेस्ट के पीछे जो रीजंस हैं वो बताने हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी बता दी हैं, लेकिन लेट्स होप कि ये सुप्रीम कोर्ट का जो प्रपोजल है, सुप्रीम कोर्ट ने जो ये कॉम्प्रिहेंसिव बेल लॉ के बारे में बताया है, तो ये इसका इम्प्लीमेंटेशन हमें जल्द से जल्द देखने को मिले। जस्टिस यू यू ललित जो हैं, जिन्होंने ये मिस्टर राव जो हैं इनकी प्ली को सुना था, he is going to be the next chief justice of India. उनकी टेन्योर जो है वो छोटी रहने वाली है, but it's going to be a very important one, खास करके ये जो लॉन्ग डिलेड रिफॉर्म्स हैं इस बेल को लेकर। तो लेट्स होप के नए चीफ जस्टिस जब आएंगे तो उनके टेन्योर में ये बदलाव जो है, ये रिफॉर्म जो है वो हमें देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं नॉर्थ कोरिया की। नॉर्थ कोरिया के जो लीडर हैं किम जोंग उन, उनकी बहन ने कल एक स्टेटमेंट दिया था। उनकी सिस्टर जो है is very influential in North Korea, और उन्होंने ये कहा कि नॉर्थ कोरिया में कोविड आया नहीं था, लेकिन कोविड कहाँ से आया? साउथ कोरिया ने बलून्स में ऐसे बलून्स उड़ाए और उन बलून्स में उन्होंने ये कोविड का वायरस डाला था और फिर हमारे देश यानी कि नॉर्थ कोरिया में ये वायरस जो है वो स्प्रेड हो गया। तो उन्होंने धमकी भी दी है कि अगर आप हमारी पॉपुलेशन को ऐसे वायरली इन्फेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो हम आपके पूरे देश यानी कि साउथ कोरिया को ख़त्म कर देंगे, तबाह कर देंगे, बर्बाद कर देंगे। अब supreme leader of North Korea Kim Jong Un जो हैं, उन्होंने ये ऐलान किया, उनको भी कोविड हो गया था, उन्होंने भी ऐलान, उन्होंने ये ऐलान किया है कि उनके देश को जीत मिल चुकी है। उन्होंने यानी कि उनके देश ने इस पेंडेमिक को, पेंडेमिक डिजीज़ को ख़त्म कर दिया है और युद्ध में नॉर्थ कोरिया की जीत हुई है। नाउ द थिंग इज़ कि नॉर्थ कोरिया का जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है ये काफ़ी ख़राब है, इतनी कोई ख़ास फैसिलिटीज़ नहीं है। और नॉर्थ कोरिया के बारे में दुनिया के वर्ल्ड लेवल पर, वर्ल्ड प्लेटफॉर्म पर, न्यूज़ चैनल्स में बहुत कम इन्फॉर्मेशन है क्योंकि बहुत ही रिस्ट्रिक्शंस है वहाँ पर, राइट। आप वहाँ पर घूमने के लिए भी जाएंगे तो आपको वीडियोस ये सारी चीज़ें आप लेकर नहीं जा पाएंगे, इंटरनेट भी वो एक अलग प्रकार का यूज़ करें, ये सारी चीज़ें हैं। Kim's victory over COVID nineteen therefore is difficult to prove और डिनाई। अब ये हकीकत है, उनकी जीत कोविड के खिलाफ जीत हो गई है, ये हकीकत है, अफवाह है, वी डोंट नो, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया उनके बारे में बहुत कम चीज़ें हमें पता है। अब देखिए, चाहे कोई स्ट्रॉन्गमैन हो, चाहे डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड व्यक्ति हो, बहुत सारे ऐसे देशों ने जब कोविड नाइन्टीन की फर्स्ट वेव आई थी तो बहुत सारे ऐसे देशों ने कहा था कि हमने तो इस पर पूरी जीत जो है वो प्राप्त कर ली है, कोविड अब हमारे देश में ख़त्म हो गया। बहुत सारे देशों ने ऐसा भी क्लेम किया था, शायद आपको याद होगा, ऐसा क्लेम किया था कि हमारा, हमारे पास कोविड की दवाई आ चुकी हैं and we have everything under control. लेकिन कुछ समय के बाद ये डेल्टा वेरिएंट आया, सेकंड वेव आई, और उस टाइम पर यही सारे जो बड़े-बड़े लीडर्स ने बड़े-बड़े दावे किए थे, तो फिर उन्होंने उनके स्टेटमेंट्स जो हैं वो चेंज हो गए। उन्होंने कहा कि लिविंग विद द वायरस, हमें इस वायरस के साथ जीना जो है वो सीखना पड़ेगा। और वो ये प्रिटेंड कर रहे थे कि हमने कभी ऐसा नहीं कहा था कि विक्ट्री हो गई है, हम तो बस चौकन्ने थे एंड थिंग्स लाइक दैट। तो यहाँ पर नॉर्थ कोरिया ने क्या किया बताया, उन्होंने नाम बदल दिया। उन्होंने कहा कि ये पेंडेमिक जो है वो इट्स जस्ट ए फीवर, ये COVID nineteen is just a like a regular fever. तो इट्स लाइक किसी भी चीज़ का आप नाम बदल दीजिए कि हमारे देश में गरीबी नहीं है, महंगाई थोड़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। लोग गरीब नहीं हैं, महंगाई बढ़ गई है, इसलिए लोगों के पास जो पैसे हैं वो पर्याप्त नहीं नज़र आ रहे हैं। इस प्रकार से अगर नाम बदलने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती तो फिर क्या होता। लेकिन अगेन नॉर्थ कोरिया के बारे में जो भी इंटरनेशनल इम्पोर्टेंट एजेंसीज है, बीबीसी, सीएनएन एक्सेट्रा, इसके अलावा भी होगी कुछ, लेकिन यहाँ पर let's say BBC, तो ऐसे प्लेटफॉर्म्स पर जो भी चीज़ें आती हैं तो उनके आधार पर फिर गार्डियन हैं एक्सेट्रा, ऐसे इंडिपेंडेंट हैं तो ऐसी संडे टाइम्स एक्सेट्रा, तो ऐसे इंटरनेशनल जो मीडिया हाउसेज हैं उनके द्वारा रिपोर्ट्स, फर्स्ट हैंड रिपोर्ट्स आते हैं और उसके बाद भारत देश के न्यूज़पेपर्स जो हैं उनके आधार पर आर्टिकल्स लिखते हैं। तो जो भी इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पर आया है वही सारी इन्फॉर्मेशन हमारे पास है, and it's a very limited information. तो हकीकत क्या है we don't know, but we इस इस आर्टिकल से हमें ये समझने को मिलता है कि किस प्रकार से बहुत सारे डेमोक्रेटिक देशों में और इस ये तानाशाह के द्वारा चलाए गए देशों में तो ऐसा होता ही है, लेकिन बहुत सारे डेमोक्रेटिक देशों ने भी ऐसी गलतियाँ की थी, फिर वो यू टर्न लेने लगे। लकीली I would say कि you know Bharat में ऐसा नहीं हुआ, हमने काफ़ी अच्छी तरीके से इस कोविड को हैंडल किया है, इसमें कोई डाउट है ही नहीं। uh, एक और चीज़ है दोस्तों, आज मैंने एक छोटी सी रील भी रिलीज़ की है, right, it's on YouTube, it's on my Instagram account, कि कोविड के केसेस जो हैं 16,000 से ज़्यादा नए केस जो हैं वो हमें देखने को मिले हैं पिछले 24 आवर्स में। तो इस पर थोड़ी एक वॉच रखना जो है इट्स इंपॉर्टेंट, क्योंकि अभी फेस्टिवल सीजन आ रहा है और अगर कोविड के केसेस बढ़ते रहें तो it's going to be very bad for our economy and for our social life as well. अब देखते हैं क्या होता है आगे। दोस्तों, टाइम्स ऑफ इंडिया में एक काफ़ी इंटरेस्टिंग आर्टिकल हमें हमारी इकोनॉमी पर पढ़ने को मिलता है। तो देखिए, हमारे देश का जो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है, इकोनॉमिक फंडामेंटल्स हैं और डेमोग्राफिक कंपोजिशन, यानी कि हमारा देश जो है वो काफ़ी यंग है। कुछ दिनों पहले जब हम पॉपुलेशन वाले रिपोर्ट के बारे में बात कर रहे थे तो उस टाइम पर भी हमने इसको डिस्कस किया था कि लगभग 2050 तक हमारा देश जो है वो काफ़ी यंग देश रहने वाला है, यानी कि मैक्सिमम पॉपुलेशन हमारे देश की जो है it's it's going to be very young. तो डेमोग्राफिक कंपोजिशन और इकोनॉमिक फंडामेंटल्स ऐसे हैं कि आने वाले लगभग दो दशक में भारत जो है इसकी प्रॉस्पेरिटी यानी कि हमारी समृद्धि जो है वो काफ़ी वाइड स्प्रेड होने वाली है, इसमें कोई डाउट है ही नहीं। अब जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो उसके स्टार्टिंग के 30 सालों तक हम सोशलिस्ट लाइन पर चले। इसको बहुत ही ब्रीफली बता दूं तो देखिए, आज़ादी के टाइम पर ऐसा था कि गरीबी जो है वो काफ़ी ज़्यादा थी, इज़न्ट इट? बहुत कम लोगों के पास पैसे थे। तो उस टाइम पर गवर्नमेंट जो है वो सारी चीज़ें करती थी। गवर्नमेंट रिस्ट वॉच बनाती थी, गवर्नमेंट जो है वो कार्स बनाती थी, गवर्नमेंट जो है वो पावर प्लांट्स और गवर्नमेंट ही सारे बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज, बड़ी बड़ी चीज़ें जो हैं वो सरकारी कंपनीज ही थी। फॉर एग्जांपल BSNL को भी आप ले सकते हैं इसमें। तो लंबे समय तक ये चला। लेकिन अगर हमें मास प्रॉस्पेरिटी चाहिए, अगर हमें हर एक व्यक्ति को समृद्ध बनाना है और उससे फिर हमारा देश समृद्ध बनेगा, तो उसके लिए हमें चाहिए मार्केट बेस्ड इकोनॉमिक सिस्टम। 1991 से मार्केट बेस्ड इकोनॉमिक सिस्टम का जो एक 1991 में हमने एलपीजी किया, एलपीजी यानी कि लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। तो हमारे इकोनॉमी के दरवाजे जो है वो दुनिया के लिए हमने खोल दिए, प्राइवेटाइजेशन जो है वो बढ़ने लगा। तो इसकी वजह से डेफिनेटली एक बदलाव देखने को मिला है, इज़न्ट इट? पिछले 10-15 सालों में देखिए, आज से 15 साल पहले कल ही मैं कुछ मेरे पुराने जो बचपन के दोस्त थे तो वी वर हैंगिंग आउट और छुट्टी का दिन था, तो we were talking about so many things and हम बात कर रहे थे कि आज से 15 साल पहले लाइक uh, कार होना जो है, एक फोर व्हीलर होना जो है, it was a big thing. अगर किसी के पास मारुति 800 थी तो that was considered a big thing. लेकिन आज कार देखिए, it's it's a very normal thing, isn't it? Smartphones, हर घर में 2-3 स्मार्टफोन्स होते हैं, मीन्स बहुत ही कम आपको फीचर फोन्स देखने को मिलते हैं। तो प्रॉस्पेरिटी डेफिनेटली इंक्रीज हुई है। और पर कैपिटा इनकम यानी कि एक एक व्यक्ति की जो इनकम होती है, that is a sort of metric कि आप मास प्रॉस्पेरिटी को चेक करने के लिए ये देखेंगे। It's like कि एक घर में, लेट्स से एक देश में 10 लोग रहते हैं, तो एक व्यक्ति जो है इसकी इनकम है 1 करोड़ रुपए और बाकी के 9 लोग जो हैं उनकी मंथली इनकम या फिर लेट्स से एक ईयर की इस व्यक्ति की इनकम है 1 करोड़ और बाकी के 9 लोगों की इंडिविजुअल अगर आप इनकम गिने तो it is let's say 1 lakh rupees per year. तो ये सिचुएशन जो है इसमें क्या होगा कि एक व्यक्ति के पास बहुत पैसे हैं, बाकी के 9 लोगों के पास या फिर 90% के पास जो पैसे हैं वो बहुत ही कम आ रहे हैं। लेकिन लगेगा ये कि ये ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो लगेगा नहीं यहाँ पर तो इतने सारे पैसे जो हैं वो जनरेट हो रहे हैं, लेकिन फिर प्रॉपर देखा जाएगा, per capita point of view से देखा जाएगा तो पता चलेगा कि 9 लोग गरीब हैं, एक लोग एक व्यक्ति पैसे वाला है। तो पर कैपिटा इनकम जो है इससे एक मास प्रॉस्पेरिटी का एक मैट्रिक माना जाता है। और अगर भारत को अपर मिडिल इनकम कंट्री में एंटर होना है तो हमें लोगों की जो पर कैपिटा इनकम है इसको 4 गुना ज़्यादा इंक्रीज करना पड़ेगा, 4 फोल्ड इंक्रीज इसमें हमें चाहिए। और आने वाले 25 सालों के अंदर अगर हमें ये 4 फोल्ड इंक्रीज चाहिए तो इसके लिए हर साल एवरेज एनुअल ग्रोथ जो है वो हमारी जीडीपी का होना चाहिए 7%। और ख़ास करके बिहार और उत्तर प्रदेश जैसे राज्य जो हैं इनको इनका एवरेज जो है वो तो और ज़्यादा होना चाहिए, तब जाकर वो गुजरात और हरियाणा जैसे प्रॉस्परस स्टेट्स जो हैं उनको उनको मैच कर पाएंगे।
तो ग्रोथ का भी ऐसा है ना कि राज्यों वाइज भी अलग अलग ग्रोथ है, कुछ राज्य जो है उनका ग्रोथ कम है, कुछ का ज़्यादा है। तो ऐसे जो बिहार और उत्तर प्रदेश जैसे एस्पिरेशनल राज्य हैं तो उनकी इनकम भी, उनकी एनुअल ग्रोथ जो है वो काफ़ी इंक्रीज होना चाहिए। दो प्रश्न हैं। Will India's GDP grow at 6 to 8% over the next 25 years? And how will that economic prosperity be shared across different regions of the country? क्या हमारे देश का जीडीपी का ग्रोथ जो है आने वाले 25 सालों के लिए 6 से 8 परसेंट की रेंज में रहेगा? नंबर टू, क्या ये जो ग्रोथ है ये इसका डिवीजन जो है वो क्या अच्छा रहेगा, इक्विटेबल रहेगा कि एस्पिरेशनल राज्यों के अंदर भी अच्छा ग्रोथ हो? At its core, the long run economic growth of a country depends on two key factors. दो ऐसी चीज़ें हैं जो लॉन्ग रन में इकोनॉमिक ग्रोथ को डिसाइड करती हैं। Number one is technological progress and the second one is capital accumulation. Capital में दो चीज़ आती है, एक फिजिकल कैपिटल यानी कि पैसे, and the second one is human capital. ये दोनों चीज़ें, राइट। ह्यूमन का डेवलपमेंट होना चाहिए और दूसरी चीज़ है टेक्निक टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस। अब अगर मार्केट बेस्ड सिस्टम जो है, राइट, ये चीज़ को हम और ज़्यादा प्रमोट करें। मार्केट बेस्ड यानी कि प्राइवेट कंपनीज जो हैं वो डिसाइड करेगी कि चीज़ों का प्राइस क्या होगा। मार्क क्योंकि सारी चीज़ें जहाँ पर गवर्नमेंट है फॉर एग्जांपल, तो वो सारी चीज़ों में से गवर्नमेंट का मेन काम क्या है? गवर्नेंस है। गवर्नमेंट का काम बिजनेस करना नहीं है, गवर्नमेंट का काम बैंकिंग करना नहीं है। हमारे देश में कितनी सारी गवर्नमेंट की बैंक्स हैं, तो उतनी सारी बैंक्स की हमें ज़रूरत नहीं है। लेट्स से स्ट्रेटेजिक सेक्टर है बैंकिंग, तो एक ही बैंक हो सरकारी पब्लिक सेक्टर बैंक, बाकी की जितनी भी बैंक्स है वो प्राइवेट बैंक्स अगर होगी ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि we know के हमारी जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं उनके लॉसेस भी कितने ज़्यादा हैं। तो अगर बैंकिंग सेक्टर को मार्केट बेस्ड किया जाए तो कैपिटल की एफिशिएंसी बढ़ेगी। जो पैसे अभी क्या हो रहा है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो बैंक्स को चूना <laughs> लगाकर चले जाते हैं, एनपीए काफ़ी ज़्यादा है। अभी एनपीए के बारे में अभी दो तीन दिन पहले ही हम बात कर रहे थे, इज़न्ट it, कि बुक में से अगर हटाया गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि एनपीए जो है वो ख़त्म हो गया, वो तो सिर्फ आपने बैलेंस शीट से हटाया है उसको। अभी भी पैसे तो रिकवर करना बाकी है और रिकवरी के रेट भी कितने कम है, तो ये पैसे वेस्ट हो जाते हैं। और फिर बैंक को चलाने के लिए सरकार जो है वो अपनी जेब में से और ज़्यादा पैसे इन पब्लिक सेक्टर बैंक्स को दे रही है। तो we don't want to see this situation कि अगर पैसे हैं तो प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट बैंक्स जो है वो ऐसे थोड़ी अपने पैसे जाने देगी, वो ऐसे किसी को भी पैसे नहीं देगी। वो अगर पैसे देगी तो सोच समझ कर पैसे देगी, भले ही उनकी प्रोसेस जो है वो थोड़ी इन डेप्थ हो, लेकिन प्राइवेट बैंक्स की स्पीड भी काफ़ी अच्छी है। तो कैपिटल वेस्ट नहीं होगा और जो कंपनीज कैपेबल हैं, जो एलिजिबल हैं, मेरिटोरियस हैं, तो उनको पैसे मिलेंगे। तो फिर ऐसी कंपनीज जो हैं उनकी तरक्की होगी, उनकी दो ब्रांचेस खुलेगी, तीन ब्रांचेस खुलेगी, जॉब्स जॉब्स ज़्यादा जनरेट होगी, तो इससे इकोनॉमी को ही फ़ायदा होगा।
तो प्राइवेटाइजेशन जो है सिर्फ बैंक्स का नहीं, दूसरी ऐसी गवर्नमेंट अंडरटेकिंग्स हैं जिनको हम कहते हैं P S Us, public sector undertakings, यानी कि सरकारी ऐसी बहुत सारी कंपनीज हैं। कुछ ऐसी होटल्स थी जो सरकार चला रही थी, तो ऐसी होटल्स को भी अब बेचना जो है वो सरकार ने स्टार्ट कर दिया। और दूसरी भी ऐसी कंपनीज हैं जिनको हम कहते हैं ना डिसइन्वेस्टमेंट, तो ये भी सरकार ने जो है वो स्टार्ट कर दिया है। तो जितना ये बढ़ेगा तो सरकार के पास भी पैसे आएंगे, तो सरकार डेवलपमेंट के लिए इन पैसों का इस्तेमाल कर पाएगी, और दूसरी तरफ प्राइवेट कंपनीज आएगी तो ये सारे बिजनेसेस फलेंगे फूलेंगे, तो इससे हम सेवन परसेंट ग्रोथ जो है वो अचीव कर पाएंगे। इसी के साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को लेकर, डिजिटाइजेशन ऑफ इकोनॉमी को लेकर, रूरल डेवलपमेंट, ये सारी चीज़ों को लेकर भी हमें एडिशनल इंक्लूसिव पॉलिसी जो है वो बनाने की ज़रूरत रहेगी। ट्रांसपोर्टेशन इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो पिछले समय में काफ़ी अच्छा हुआ है, राइट। एयर पैसेंजर ट्रैफिक आप देखिए थर्टीन परसेंट एनुअल रेट से ग्रो हुआ है ट्वेंटी ट्वेल्व से ट्वेंटी नाइनटीन में। और लेबर की, कैपिटल की, रॉ मटेरियल की मोबिलिटी जो है वो काफ़ी अच्छी हो जाती है जब हमारे इंटीरियर पार्ट्स जो हैं गांव के और छोटे टाउन की कनेक्टिविटी जब बड़े शहरों के साथ बढ़ जाती है तो फिर लोग भी ट्रैवल कर पाते हैं, पैसे भी ट्रैवल कर पाते हैं, सामान भी आप यहाँ वहाँ भेज पाएंगे, तो रीच जो है वो काफ़ी बढ़ जाएगी। इसी के साथ डिजिटल पेमेंट में भारत ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। ट्वेंटी ट्वेंटी वन में हमारे देश में जो रियल टाइम डिजिटल पेमेंट के ट्रांजैक्शंस हुए हैं वो चाइना से लगभग तीन गुना ज़्यादा हुए हैं। और रूरल इंडिया में क्लीन फ्यूल का एक्सेस ट्वेंटी ट्वेल्व से ट्वेंटी ट्वेंटी तक एटीन परसेंट इंक्रीज हुआ है, ये फिफ्टी फोर परसेंट हो गया है ये, राइट। तो दिस इज़ ऑल्सो, ये पहले एटीन परसेंट था क्लीन फ्यूल फॉर कुकिंग जो है ये एटीन परसेंट था, अब फिफ्टी फोर परसेंट हो गया। तो this is a good sign. Health की इम्पैक्ट आप देखिए, महिलाओं की हेल्थ पर कितनी पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगी। वो चूल्हे से जो खाना बनाया जाता है तो उससे जो धुआं निकलता है तो उससे लंग्स के और बहुत सारे ऐसे डिजीज़ होते रहते हैं। फिर access to safe drinking water जो है ये ट्वेंटी ट्वेल्व के समय पर फोर्टी सिक्स परसेंट था, अब ये फिफ्टी सिक्स परसेंट के आसपास हैं। और सैनिटेशन की फैसिलिटीज़ भी इंक्रीज हुई। इसमें बहुत सारा काम अभी भी करना है, ऐसा नहीं है कि ये सारी चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म हेल्थ आउटकम्स जो हैं इसके काफ़ी अच्छे होंगे। और इसके अलावा पेंडेमिक, वॉर्स, ये सारी चीज़ें सोशियो पॉलिटिकल इवेंट्स की वजह से अप डाउन्स जो हैं वो होते रहेंगे, लेकिन एक एवरेज जो है अगर हम मेंटेन करके रखें, क्योंकि एक हेल्थी वर्कफोर्स जो है वो ज़्यादा प्रोडक्टिव होती हैं, राइट, कम बीमार होंगे, कम पैसे खर्च होंगे, ज़्यादा काम कर पाएंगे तो इनकम भी बढ़ेगी। तो ये सारे अलग अलग चेंजेस अगर हम करें तो आने वाले 25 सालों के अंदर 25 सालों के अंदर अंदर हम 7% ग्रोथ रेट जो है वो एवरेज 7% ग्रोथ रेट अचीव कर पाएंगे और इससे भारत की पूरी you know आप सूरत जो है भारत की बदल जाएगी। हर एक व्यक्ति की जो इनकम है पर कैपिटा इनकम ये फोर फोल्ड हो सकती है। इट इज़ पॉसिबल, ईजी नहीं है, डिफिकल्ट है, चैलेंजिंग है, बट इट इज़ पॉसिबल अगर राइट डायरेक्शन में राइट स्टेप्स लिए जाए तो। अब बात करते हैं एविएशन सेक्टर के बारे में। गवर्नमेंट ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया। डिसीजन ये है कि थर्टी फर्स्ट अगस्त से, यानी कि एंड ऑफ दिस मंथ, जो एयर फेयर्स हैं, यानी कि एयर टिकट पर जो एक कैप लगाई है कि इससे ज़्यादा पैसे नहीं ले सकते, तो ये चीज़ सरकार अब हटा देगी फ्रॉम थर्टी फर्स्ट अगस्त। देखिए, अब हमारे देश में रूटीन ऑपरेशन जो है फ्लाइट्स के वो स्टार्ट हो चुके हैं। कोविड सीट रिस्ट्रिक्शंस भी चले गए हैं। कोविड के टाइम पर ऐसा हुआ था कि सरकार ने रिस्ट्रिक्शंस लगाए थे। देखिए, दो तीन महीने तक तो ऑपरेशंस बंद थे, राइट, प्लेन्स जो हैं वो एयरपोर्ट पर ही पार्कड थे, बहुत सारा लॉस भी हुआ एविएशन सेक्टर को। उसके बाद जब रिस्ट्रिक्शंस के साथ लोगों को उड़ने की इजाज़त दी सरकार ने, तो उस टाइम पर सीट्स के रूल्स थे, या फिफ्टी परसेंट ही ले जा सकते हैं, ये सारी चीज़ें। तो उस टाइम पर सरकार को ये डर था कि एयरलाइंस जो है वो ज़्यादा पैसे चार्ज करेगी, तो इस चीज़ को रोकने के लिए, अपने लॉसेस को कवर करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसे चार्ज करेगी, तो इस चीज़ को रोकने के लिए सरकार ने ऐसे एयर फेयर कैप लगाए थे। लेकिन अब फ्लायर्स जो है, नंबर ऑफ फ्लायर्स भी इंक्रीज़ हो चुके हैं, डिमांड भी काफ़ी बढ़ती जा रही है और उस टाइम पर, कोविड के टाइम पर ये फेयर बैंड लगाना जो है इट वाज गुड, लेकिन अब इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। फ्यूल की प्राइस जो है वो भी बढ़ चुकी है और डिमांड और सप्लाई ये सारी चीज़ें जो हैं वो अब डिमांड और सप्लाई भी, डिमांड भी बढ़ चुकी है, सप्लाई तो लिमिटेड है इसकी। तो अब इट इज़ गुड डिसीजन के इसको मार्केट के हवाले पर, मार्केट के हवाले छोड़ दो कि लेट एयरलाइंस डिसाइड और फिर पैसेंजर डिसाइड करेंगे उनको फ्लाई करना है नहीं करना है। लेकिन एयरलाइंस इतने भी पैसे नहीं बढ़ाएगी क्योंकि वो भी you know मास ट्रैवलिंग करवाना चाहती हैं, उससे ही उनका फ़ायदा होगा। इसकी एक ही डाउन साइड है, डाउन साइड ये है कि कुछ एयरलाइंस जो है वो अपने पुराने लॉसेस को कवर करने के लिए कार्टेलाइजेशन कर सकती है, यानी कि सारी एयरलाइंस जो है वो मिलकर डिसाइड कर देगी कि इतने किलोमीटर्स का रूट है, let's say Ahmedabad to Mumbai की फ्लाइट है तो इसकी प्राइस ऑन एन एवरेज दस हज़ार ही रखेंगे, तो हर कोई जो है दस हज़ार से नीचे नहीं रखेगा, फिर कोई दस हज़ार पाँच सौ, कोई दस हज़ार नौ सौ ऐसे ऐसे रखेगा, लेकिन टेन थाउजेंड से कम नहीं रखेगा। तो ऐसा कार्टेलाइजेशन भी हो सकता है, तो इस पर एक नज़र जो है वो एविएशन मिनिस्ट्री को रखनी पड़ेगी। लेकिन इंडस्ट्री ने ये डिसीजन जो है सरकार का, इसको वेलकम किया है और आने वाले समय में I am sure aviation industry जो है अपने लॉसेस भी धीरे धीरे रिकवर कर पाएगी और लोग भी जो है वो उड़ान भर पाएंगे ताकि वो अपना बिजनेस, ट्रैवल, टूर एक्सेट्रा जो भी चीज़ें हैं वो कर सके। दोस्तों एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, last article of the day है, it's about ethanol. World biofuel day पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने पानीपत में भारत का पहला सेकंड जनरेशन इथेनॉल प्लांट जो है इसका उद्घाटन किया। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट माइलस्टोन है देश के लिए। हम लो कार्बन इकोनॉमी बनना चाहते हैं। ये वेस्ट टू वेल्थ प्रोजेक्ट है, ये इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी से बनाया गया एक प्रोजेक्ट है और एस्टिमेटेड दो लाख टन जो राइस स्ट्रो है ना, जो पैडी, जो स्टबल बर्निंग होता है, तो वो जो राइस स्ट्रो है तो एन्युअली एक साल में दो लाख टन जितना ये राइस स्ट्रो को ये कन्वर्ट करके तीन लाख करोड़ लीटर्स इथेनॉल बनाएगा ये पर्टिकुलर प्लांट जो पानीपत में प्राइम मिनिस्टर साहब ने इनॉग्रेट किया, उद्घाटन किया है। किसानों को काफ़ी फ़ायदा होगा। किसान जो हैं वो ऐसे ही चीज़ों को जला देते थे, तो अब ये स्ट्रो जो है बेचकर उनको पैसे मिलेंगे। दूसरी तरफ हमारे देश में फ़ायदा ये होगा किसानों को इसके पैसे मिलेंगे, पोल्यूशन जो है वो कम होगा। और कितना कम होगा पता है? एक एस्टिमेट ये कहता है कि 63,000 कार्स को अगर आप रोड्स पर से हटा दें हर साल, वो जो कार 63,000 कार्स जितना पोल्यूशन करती हैं, गैस एमिट करती हैं, उतना उसके इक्विवेलेंट हम ये हर साल ये स्टबल बर्निंग से होने वाला जो ये इश्यू है, तो उसे इतने इतनी कार का इक्विवेलेंट धुआं जो है वो कम होगा because of this particular plant. अब गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए? Hassle free purchase of straw, कि किसान के पास स्ट्रॉ है तो फटाफट वो हम परचेज कर ले, सरकार इस प्लांट के लिए खरीद ले, अच्छी प्राइस किसानों को मिले और पेमेंट जो है वो भी टाइम पर किसानों को मिल जाना चाहिए। देखिए, दुनिया के biggest emitters, green house gases के एमिटर्स में भारत का नंबर आता है, राइट। अगर देशों की बात करें तो नंबर थ्री पर हैं हम। अगर यूरोपियन यूनियन को आप ले लें तो फिर नंबर फोर पर हैं। Number one is USA, then China and then European Union और उसके बाद इंडिया है। और इंडिया का कमिटमेंट भी है कि हम बिलियन टन जितना एमिशन जो है उसको कम करेंगे बाय ट्वेंटी थर्टी। और uh, हमने टेन परसेंट इथेनॉल को मिक्स करने का वादा किया था सरकार ने, तो ये चीज़ हमने अचीव कर ली। अब सरकार का नेक्स्ट टारगेट है कि ट्वेंटी परसेंट जितना इथेनॉल जो है वो पेट्रोल के साथ हम ब्लेंड करेंगे। इसका फ़ायदा क्या होगा कि let's say आप पहले सौ लीटर पेट्रोल जो है वो यूज़ करते थे, अब सौ लीटर में से let's say twenty percent ethanol का ब्लेंडिंग होगा तो एटी परसेंट पेट्रोल 20% ethanol. तो यहाँ पर क्या हुआ, आपका 20% इंपोर्ट आपको कम करना पड़ेगा। दैट मीन्स हमारा जो डिपेंडेंस है, हमारा जो इंपोर्ट बिल है वो भी कम होगा, क्योंकि हम होममेड इथेनॉल को यहाँ पर ब्लेंड कर रहे हैं। तो it is a very good thing. और हाल ही में सरकार ने मीन्स पार्लियामेंट में से ये एनर्जी कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल जो है इसको पास किया गया है। और ये चीज़, ये बिल जो है वो क्या करना चाहता है, ये नॉन फॉसिल फ्यूल्स को प्रमोट करना चाहता है, जैसे कि ethanol, green hydrogen, biomass etcetera. और इस बिल में ये भी प्रोविजंस हैं कि जो व्हीकल मैन्युफैक्चरर्स हैं वो इस बिल को या फिर जो, जो नॉर्म्स हैं उसको अचीव नहीं करेंगे तो उन पर पेनल्टीज़ भी होगी। तो इट्स ए गुड न्यूज़ कि ये प्लांट जो है it's going to be a game changer and I am sure this is not the this is not going to be the only plant. ये फर्स्ट है but it's not going to be the last. आने वाले समय में और ऐसे प्लांट्स हमें अलग अलग जगहों पर देखने को मिलेंगे, which is a very good thing for from various different angles, चाहे इंपोर्ट बिल हो, चाहे किसानों के इनकम की बात हो, चाहे ग्रीन हाउस गैस को कंट्रोल करने की बात हो। It's a win win situation, isn't it. आपके लिए एक प्रश्न है, मालीमत कमेटी जो है इसको इंडिया की क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को रिव्यू करने के लिए अपॉइंट किया गया था। किस सरकार ने इसको अपॉइंट किया था? नरेंद्र मोदी सरकार, मनमोहन सिंह सरकार, अटल बिहारी वाजपेयी सरकार या फिर एच डी देवेगौड़ा सरकार? राइट आंसर आपको कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड करना है। आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ज़रूर इसको, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. दूसरे स्टूडेंट्स को Curiously Education के बारे में ज़रूर बताइए। And I will see you soon with some more interesting videos. Till then enjoy your studies. God bless you all. जय हिंद।